नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है rudraksh srivastava और आपका स्वागत है हमारे चैनल Aaj Ka Din Curiosity पर। आज हम मैथ के एक ऐसे topic के बारे में चर्चा करेंगे जिसका नाम है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन के अंतर्गत आज हम Cuboid के बारे में बताएंगे। Cuboid के क्षेत्रफल के बारे में हम यहाँ पर सब कुछ जानेंगे। इसके surface area और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल सब कुछ आपको हम आज बताएंगे और इसके साथ ही हम इसके तरह-तरह के क्वेश्चन भी करेंगे जिससे आपको हर तरह के क्वेश्चन करने का तरीका आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि Cuboid क्या होता है। Cuboid एक इस प्रकार की आकृति होती है जैसा कि मैं अभी बना रहा हूं। Cuboid में एक लंबाई होती है, एक चौड़ाई होती है जिसे हम बी मान लेते हैं, और एक ऊंचाई होती है जिसे हम एच मान लेते हैं। इसे हिंदी में घनाभ कहते हैं। क्या कहते हैं? घनाभ। और इंग्लिश में इसे Cuboid कहा जाता है। आइए असल में देखते हैं कि Cuboid किस तरह के और किस आकार का होता है। हमारे जो माचिस की डिब्बी है, ये आपके घर में भी होगी। ये माचिस की डिब्बी बिल्कुल Cuboid का एक परफेक्ट उदाहरण है। इसमें अगर हम देखें तो जैसे कि मैंने इसको निकाला है तो ये देखिए, ये एक तरह का Cuboid है। बस इसके ऊपर एक तरह का एक ढक्कन लगा दिया जाए तो ये पूरी तरह से Cuboid बन जाएगा। इसमें आप इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को आसानी तरीके से समझ सकते हैं। जैसे कि ये इसकी लंबाई है, लेंथ, ये इसकी चौड़ाई है बी, और ये इसकी ऊंचाई है एच। ये हो गई लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो अब जिस तरह से आप इसको देख सकते हैं कि देखिए इसमें कितने पृष्ठ हैं, चलिए गिनते हैं। एक, दो, एक इसके ऊपर बंद होगा, दो हो गए, तीन, चार, पांच और छह, छह पृष्ठ हैं इसमें। पहला ये वाला, दूसरा इसके ऊपर वाला, तीसरा इधर वाला, चौथा ये वाला, पांचवा ये वाला और छठा ये वाला। यानी कि घनाभ में कितने पृष्ठ होते हैं? घनाभ में छह पृष्ठ होते हैं, छह पृष्ठ होते हैं। और कितनी कोरें होती हैं ये भी जान लेते हैं। चलिए, यहाँ पे कोरों से मतलब मतलब भुजाओं यानी कि लंबाइयों से है। अब इसका यहाँ पे तो भी जरूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन जब तरह तरह के सवाल आते हैं, मैं आगे आपको कराऊंगा, तो उसमें कोरों की आवश्यकता भी पड़ती है। कोरें यानी कि भुजाएं। चलिए गिनते हैं कितनी भुजाएं हैं। एक ये लंबाई हो गई, दूसरी ये भी लंबाई हो गई, ठीक इसके सामने वाली भी दो होंगी, एक ये हो गई और एक ये हो गई, तो टोटल चार लंबाइयां हो गई। क्या हो गया? चार लंबाइयां हो गई।
ठीक है, और कितनी भुजाएं हैं देखते हैं। फिर ये एक चौड़ाई ये, दूसरी चौड़ाई ये, तीसरा चौड़ाई ये, चौथी चौड़ाई ये, तो यानी कि चार चौड़ाइयां हो गई। इसी तरह से देखा जाए तो एक, दो, तीन और ये चार, चार ऊंचाइयां हो गई। तो चार लंबाइयां, चार चौड़ाई और इसी तरीके से चार ऊंचाई, तो यानी कि इसमें टोटल बारह कोरें यानी कि बारह भुजाएं हो गई। ठीक है, तो अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल क्या होता है? क्षेत्रफल किसी सतह पर घेरी गई जगह को हम क्षेत्रफल कहते हैं। जैसे कि ये हमने एक यहाँ पे सर्किल बना दिया छोटा सा, अब इस सर्किल जितनी जगह अंदर घेर रहा है ये सब, तो ये जो छोटा सर्किल जितनी जगह अंदर घेर रहा है यही इसका क्षेत्रफल कहलाएगा। ठीक है, उसी तरीके से इसको बनाने में देखिए कितनी दफ्ती लगी हुई है, एक इधर लगा हुआ है। अच्छा, ये है क्या? ये लंबाई है, इसमें एक चौड़ाई है। केवल इसी पृष्ठ को देखिएगा और कुछ मत देखिएगा। इस पृष्ठ में एक लंबाई है और एक ये चौड़ाई है, जिसको अगर हम इस तरह से देखते हैं तो ये ऊंचाई है। ठीक है, अगर हम Cuboid के हिसाब से देखते हैं तो ये ऊंचाई है, अगर सिर्फ इसको आयत की तरह लेते हैं तो ये लंबाई और चौड़ाई है। अगर सिर्फ इसको आयत की तरह लिया जाए तो इसको लंबाई और इसको चौड़ाई मानते हुए अगर इसका हम क्षेत्रफल निकालने की कोशिश करेंगे तो वो क्षेत्रफल एल गुणा एच निकलेगा, अर्थात लंबाई गुणे चौड़ाई निकलेगा। इस केस में लंबाई एल है और चौड़ाई एच है। सेम इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे करेंगे तो इस पृष्ठ की लंबाई एल है और इसकी चौड़ाई बी है। ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल निकल आएगा एल इंटू बी, इसका एल इंटू एच। ठीक, इसी तरीके से ये एल इंटू एच है तो ये भी एल इंटू एच हो जाएगा, ये वाला एल इंटू बी है तो इसके ऊपर जो बंद होगा वो भी एल इंटू बी हो जाएगा। फिर उसके बाद ये बी है और ये ऊपर वाला एच होगा तो ये बी इंटू एच हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी इंटू एच। उसी तरीके से जब ये बी इंटू एच है तो इसके सामने वाला भी बी इंटू एच हो जाएगा, ये वाला भी। तो आइए देख लेते हैं, ये है बी इंटू एच, सामने वाला बी इंटू एच, तो कितने बी इंटू एच हो गए? दो बी इंटू एच हो गए। तो क्षेत्रफल का सूत्र आइए निकालते हैं, तो दो बी गुणे एच हो गए। ठीक, फिर और क्या है देखते हैं इसमें, दो बी गुणे एच हो गए, एक एल इंटू एच, दूसरा एल इंटू एच, तो दो एल गुणे एच हो गए। सब लंबाई और चौड़ाई की गुणा हो रही है और कुछ नहीं हो रहा है। तीसरा बी इंटू एच हो गया, एल इंटू एच हो गया। अब देखते हैं एल इंटू बी बचा, यानी कि ये वाली लंबाई, ये एल इंटू बी और इसके ऊपर वाली L into B, two L into B.
तो सिर्फ ये लंबाई और चौड़ाई की ही गुणा हो रही है। असल में ये Cuboid कई तरह के आयतों से मिलकर बना हुआ है। अगर इसका हमें संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है? संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का मायने भी हम समझ लेते हैं क्या है। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब है कि इसमें जितने भी पृष्ठ हैं उन सभी का क्षेत्रफल निकालिए, जैसे कि अभी हम लोग निकाल चुके हैं। यानी कि इसमें छह आयत थे, एक ये आयत, एक ये आयत, एक ये आयत, एक ये वाला आयत, एक ये वाला और एक इसके ऊपर वाला। एक का क्षेत्रफल निकाला, ये भी सेम है, दो गुना कर दिया। फिर उसी तरीके से बी इंटू एच निकाला, इसे भी सेम है, ये भी दुगना कर दिया। फिर उसके बाद एल इंटू बी निकाला, इसका भी दुगना ये वाला है, तो ये वाला भी दुगना कर दिया और हमारा ये टोटल क्षेत्रफल आ गया। यही हमारा सूत्र है। क्योंकि तीनों में दो आ रहा है इसीलिए हम दो को कॉमन ले लेंगे। बस यही हमारे संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र हो गया। जस्ट इसी जगह पे आप इतनी सी बात सोच के देखिए, घन क्या होता है? घन में ये एल बी एच ये तीन अलग अलग नहीं होते हैं, केवल उसमें एक ही भुजा होती है और हर एक भुजा उसी नाप की होती है। तो अगर हर एक भुजा एक ही नाप की है, एल का मान भी वही है, जो बी का मान है वही एच का मान है। चलिए मान लेते हैं तीनों भुजाओं का मान ए ही है। क्या है? ए। तो एक बना के मैं दिखाता हूं आपको, ये हो गया ए। अब चूंकि हर एक भुजा का मान ए है, अच्छा ये बात सोच के देखो कि ये ए है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? ए गुणे ए, ए स्क्वायर हो जाएगा। चूंकि सेम ये भी ए है, ये ए है और ये भी ए है, तो जब दोनों ए गुणे ए हुए तो इसका क्षेत्रफल भी ए स्क्वायर हो गया। उसी तरीके से ये ए है, उसी तरीके से ये भी ए है और ये भी ए, हर एक ए है, तो इसका भी क्षेत्रफल ए गुणे ए यानी कि ए स्क्वायर हो गया। यही चीज हर एक दूसरी भुजा के साथ हो जाएगी। यहाँ पे आप इस बात को थोड़ा सा इमेजिन इसलिए नहीं कर पा रहे होंगे क्योंकि ये Cuboid है, इसकी हर एक भुजा एक जैसी नहीं है। अगर आप, अगर मेरे पास इसमें Cube नहीं है, वरना मैं आपको Cube दिखाता। Cube की हर एक भुजा एक जैसी होती है, इसीलिए उसका क्षेत्रफल, हर एक पृष्ठ का क्षेत्रफल ए स्क्वायर हो जाता है। और हम ये जानते हैं कि अगर एक पृष्ठ का क्षेत्रफल ए स्क्वायर है और पृष्ठ होती हैं इसमें छह, तो टोटल क्षेत्रफल क्या हो गया? टोटल क्षेत्रफल हो गया सिक्स ए स्क्वायर। बस यही हमारे घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है। घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। यही घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है। क्षेत्रफल का मात्रक स्क्वायर होता है, मात्रक स्क्वायर। जो भी मात्रक हो, मात्रक से मतलब मीटर हो सकता है, सेंटीमीटर हो सकता है, तो जो भी मात्रक हो उसका स्क्वायर कर दिया जाएगा, यही इसका मात्रक होता है। तो अब तक दोस्तों हम देख चुके हैं संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र, जिसका मतलब होता है संपूर्ण यानी कि पूरे, और पृष्ठीय मतलब पृष्ठ, और क्षेत्रफल का मतलब तो आप जानते ही हैं। इसके क्षेत्रफल का सूत्र बहुत आसान है, केवल आप लंबाई चौड़ाई ऊंचाई लिख लीजिए, फिर दो लिखिए ब्रैकेट के अंदर, पहले एक बार लंबाई चौड़ाई की गुणा कर लीजिए एल इंटू बी, फिर जोड़ लीजिए उसमें क्या बी इंटू एच यानी कि चौड़ाई और ऊंचाई की गुणा, फिर उसमें जोड़ लीजिए ऊंचाई और लंबाई की गुणा, यानी कि तीनों की आपस में एक एक बार गुणा करनी है, उनको जोड़ के दुगना कर देना है। घन का तो और भी आसान है, इसमें एक ही भुजा होती है, तो बस इसका सिक्स ए स्क्वायर कर दीजिए। छह पृष्ठ हैं, एक पृष्ठ का क्षेत्रफल ए स्क्वायर है, तो छह पृष्ठों का क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरीके से आप सम, सारी तरह के क्षेत्रफल, दोनों तरह के क्षेत्रफल को निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों सवाल करना शुरू करते हैं। अब हम इसके फॉर्मूले को अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि इसके संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल को किस तरह से निकालना होता है। तो इसी से संबंधित कुछ सवाल देखते हैं। पहला सवाल है, एक दशमलव पांच मीटर लंबे, एक दशमलव दो पांच मीटर चौड़े और पैंसठ सेंटीमीटर गहरा प्लास्टिक का एक डिब्बा बनाया जाना है। देखिए तीनों की लंबाइयां दी गई हैं, लेकिन तीनों लंबाइयां एक ही मात्रक में नहीं हैं। एक दो लंबाइयां मीटर में हैं और एक लंबाई सेंटीमीटर में है। तो सबसे पहले तो हम इन्हें एक ही तरह से चेंज करेंगे और फिर उसके बाद इसको आगे हल किया जाएगा। डिब्बे की खासियत यह है कि डिब्बे को ऊपर से खुला रखना है, यानी कि हमें उसमें छह जो क्षेत्रफल हम निकालते थे, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया छह सरफेस होती हैं, उसी हिसाब से हमने पूरा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र भी निकाला है, लेकिन उनमें से एक सरफेस को कम कर देना होगा। किस सरफेस को? ऊपर वाली सरफेस को, जैसा कि इस माचिस की डिब्बी के ढक्कन को आप देख सकते हैं। ये पांच तरीके से पांच तरफ से बंद है, लेकिन एक तरफ से ऊपर से खुला हुआ है, यानी कि एक क्षेत्रफल इसमें नहीं है। अच्छा, इसमें जरा सोच के देखिए कौन सा क्षेत्रफल नहीं है। ये L है और ये H है, तो L इंटू एच वाला है, इसके दोनों क्षेत्रफल हैं। फिर ये B इंटू एच वाला, इसके भी दोनों क्षेत्रफल हैं। फिर देखिए L इंटू बी वाला एक ही क्षेत्रफल है, दूसरा क्षेत्रफल नहीं है, यानी कि जो दो L इंटू बी वाला क्षेत्रफल है उसमें से एक को हम कम कर देंगे ताकि केवल एक ही L इंटू बी वाला क्षेत्रफल रहे। तो चलिए इसको निकालना शुरू करते हैं। सबसे पहले पूछा गया है डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक शीट का क्षेत्रफल। डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक उतनी ही लगेगी जितने उसमें पृष्ठों का क्षेत्रफल होगा। जैसे कि इसमें उतनी ही दफ्ती लगी है इसको बनाने में जितने इसके पृष्ठों का टोटल क्षेत्रफल है। तो चलिए निकालते हैं पृष्ठों का टोटल क्षेत्रफल, वही हो जाएगा आवश्यक प्लास्टिक का क्षेत्रफल। चलिए शुरू करते हैं। आवश्यक प्लास्टिक का क्षेत्रफल वो हो जाएगा two L into H. B मत लगाइएगा क्योंकि बी तो एक कम करना है, तो एक हो गया टू एल इंटू एच, यानी कि ये वाला क्षेत्रफल, सेम यही ये वाला भी हो गया। फिर बी इंटू एच वाले दो होंगे, कौन से, बी इंटू एच वाले। बस इस ब्रैकेट को यहीं बंद कर दीजिए क्योंकि यही दो दो होंगे, बाकी जो तीसरा वाला होगा वो केवल एक ही होगा, यानी कि एल इंटू बी वाला सिर्फ एक होगा, दो नहीं होगा, इसीलिए वो कॉमन लेके बाहर नहीं आ पाएगा, इसको साइड में ही रखना पड़ेगा। बस चलिए इसके सूत्र को रख देते हैं, सारे मानों को रख देते हैं। हाँ, मान रखने से पहले एक बात ध्यान रखिए, जैसे कि मैंने अभी बताया एल बराबर 1.5 मीटर है, इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लेते हैं, या ना भी चेंज करें तब भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हम तीसरे वाले सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर लेंगे। और हमारा जो दूसरे सेकंड वाले क्वेश्चन में दिया गया है कि एक मीटर स्क्वायर का शिव मूल्य ये है, तो बताओ पूरी शीट का मूल्य क्या होगा, तो उस पूरी शीट के मूल्य को निकालने के लिए हमें गुणा करनी पड़ेगी, उसमें भी मीटर स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी। तो यानी कि यहाँ पे मीटर रखना ही ज्यादा ठीक है और जो एक सेंटीमीटर वाला है उसको मीटर में बदल लेना चाहिए। तो इसको रखते हैं मीटर में और बाकी सेंटीमीटर वाले को जो लास्ट है उसको बदल लेंगे मीटर में। ये हो गया। और एच हमारा था 65 सेंटीमीटर। चलिए इसको बदल लेते हैं, 65 सेंटीमीटर बटे 100 यानी कि मीटर। एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होते हैं, तो एक बटा सौ से गुणा कर दी तो ये आ गया। इसको अभी ऐसे ही रखेंगे या चलिए कर लेते हैं 0.65 मीटर। यहाँ पे दशमलव होगा, दो स्थान खिसक के इधर आ जाएगा, जिससे कि 0.65 सेंटीमीटर हो जाएगा। चलिए सारे मान रखते हैं। दो एल इंटू एच यानी कि 1.5 point five into zero point six five plus B into H यानी कि 1.25 इंटू एच यानी कि 0.65 प्लस एल इंटू बी यानी कि 1.5 इंटू 1.25। ठीक है, तो ये सारे मान हो गए। जब आप इस पूरी कैलकुलेशन को हल करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 5.45 मीटर स्क्वायर। यहाँ पे मैं आपका समय बचाने के लिए इसको हल नहीं कर रहा हूं, मैं आप, मेरा उद्देश्य यह है कि आपको तरीका बता सकूं कि आपको किस तरह से सवाल को हल करना है। बाकी अब आप नाइन्थ में पहुंच गए हैं तो कैलकुलेशन जैसी छोटी चीजें तो वो आप अपने आप कर ही लेंगे। मैं चाहता हूं कि आप हर सवाल को लगाने का तरीका समझ जाएं। तो ये हमारा हो गया आवश्यक प्लास्टिक का क्षेत्रफल। चूंकि एक शीट, एक मीटर स्क्वायर शीट का मूल्य दिया गया है बीस रुपए। तो पूछ रहा है टोटल शीट का मूल्य क्या होगा, पांच दशमलव चार पांच मीटर स्क्वायर शीट का मूल्य क्या होगा। तो चलिए इससे कर देते हैं सीधे गुणा। एकाकी नियम आपने पढ़ा ही होगा कि एक पेन की कीमत दस रुपए है तो बीस पेन की कीमत दस गुणे बीस यानी कि दो सौ रुपए हो जाएगी। सेम वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी लगेगा और इसकी गुणा हो जाएगी पांच दशमलव चार पांच मीटर स्क्वायर से। सीधे हमारा आंसर आएगा बी जीरो, फिर दो पंचे इसका से लगा एक, दो चौको आठ और एक नौ, दो पंचे दस, ठीक है। और दो अंक के बाद दशमलव लगा है, दशमलव के बाद दो अंक हैं तो इधर से दो अंकों बाद दशमलव लग जाएगा। एक सौ नौ पॉइंट जीरो जीरो यानी कि एक सौ नौ रुपए हो गया आंसर। यही हमारा आंसर हो गया। आसानी से ये सवाल हमारा हल हो गया, कोई दिक्कत भी नहीं हुई। इस सवाल में आप गड़बड़ कहाँ करते? इस सवाल में आप गड़बड़ ये कर देते कि आप जो मात्रक है उसको नहीं बदलते। कई बार लोग बच्चे ये गलती कर देते हैं, अगर आप मात्रक नहीं बदलते आंसर गलत आ जाता। बस यही गलती इस इस क्वेश्चन में हो सकती थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन के लिए पहले मैं इसको इससे सेपरेट कर देता हूं, ठीक है। अगला क्वेश्चन छोटा सा ही है तो इसमें देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये मैं एक्सरसाइज 13.1 के क्वेश्चन करा रहा हूं और 13.1 के लगभग मैंने सारे क्वेश्चन करा दूंगा इस वीडियो में। दूसरा सवाल है, एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः पांच मीटर, चार मीटर और तीन मीटर है। लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई दी गई है पांच मीटर, तीन मीटर और चार मीटर और दो तीन मीटर। तो L equal L equal to पांच, बी इक्वल टू चार and H equal to three metre. आगे कहता है कि साढ़े सात रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इस कमरे की दीवारों और छत पर सफेदी कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब कमरा है तो कमरे के जमीन पे तो पेंट होगा नहीं, उसके चारों दीवारों और छत पे ही सफेदी कराई जाएगी। सेम वही सवाल जैसा पिछला वाला था, सेम यही सवाल है। इसमें भी पांच का ही क्षेत्रफल निकालना था, इसमें भी वही पांच का निकालना है। ये कमरा मान लिया, ये कमरा इस तरह से होगा कुछ, जमीन पे खाली होगा उस पे पेंट नहीं होगा, छत पे होगा और चारों दीवारों पे पेंट होगा। सेम वही सूत्र लगा दीजिए और सीधे आंसर आप पाइए, L into H plus B into H plus L into B. ठीक है, वही एल इंटू बी वाला एक सरफेस नहीं होगी, जमीन वाली सरफेस एल इंटू बी वाली नहीं होगी, छत वाली होगी, शेष चारों दीवारें शेष चारों दीवारें होंगी और एक एल इंटू बी वाली छत वाली सरफेस होगी। बस उसी को देखते हुए इसका क्षेत्रफल निकाल देते हैं।
टू पांच गुणे तीन, सॉरी, प्लस चार गुणे तीन प्लस एल इंटू बी यानी कि पांच गुणे चार। ठीक है, इसको अलग रखूंगा। तो यहाँ पे जब आप इस कैलकुलेशन को हल कर लेंगे तो इसका आंसर आएगा चौहत्तर मीटर स्क्वायर। अब ये कह रहा है कि साढ़े सात रुपए पर मीटर स्क्वायर की दर से अगर रुपए लगे तो टोटल रुपए कितने होंगे। तो टोटल लागत निकालने के लिए ही हम यहाँ पे टोटल लागत जो है उसे निकालने के लिए सीधे साढ़े सात सौ रुपए से गुणा कर दी जाएगी, जिसका आंसर आएगा पांच सौ पचपन रुपए। अब गुणा कर लीजिए। तो इस तरह से बिल्कुल पिछले वाले सवाल की ही तरह था हमारा ये वाला सवाल। तो अब आप इसका आसानी से समझ चुके होंगे कि किस तरह से सवाल ये होते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं कुछ अच्छे सवालों की ओर जो कि कठिन भी होंगे थोड़े से। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी आयताकार हॉल के फर्श का परिमाप 250 मीटर दिया हुआ है। आयताकार फर्श हॉल के फर्श का परिमाप, मान लीजिए ये हॉल मान लेते हैं और ये इसका फर्श है, तो फर्श का परिमाप दिया गया है। परिमाप का मतलब है कि चारों भुजाओं की टोटल लंबाई। अब आयताकार है तो आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है? आयत के परिमाप का सूत्र होता है दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई। ये आयत के परिमाप का सूत्र होता है। आयत के परिमाप का सूत्र दिया गया, मतलब हमने लिख लिया है, तो ये हो गया 250 मीटर। मान लीजिए लंबाई हमारी x है और चौड़ाई हमारी y है, इसको हमने मान लिया है, इसको साइड में ही यहीं पे लिख लेते हैं, माना लंबाई बराबर x और चौड़ाई बराबर y। ठीक है, तो इस तरह से ये समीकरण हमारा बन गया। दो से इसको काट देंगे तो 125 आ जाएगा और x प्लस वाई बराबर हो जाएगा 125। ये हमारा फर्स्ट समीकरण बन गया। तो इसके आगे क्या कहता है, रुपए दस रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत। अब चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत है, यानी कि इसमें छत इंक्लूड नहीं होगी, यानी कि L इंटू बी वाला नहीं होगा। एक तो पहले से ही गायब था फर्श वाला इंटू बी, दूसरा छत वाला भी गायब हो गया, तो L इंटू बी वाले को आप सूत्र से हटा ही दीजिए और शेष जो सूत्र बचा है उसको लिख लीजिए, यानी कि B इंटू एच और दूसरा L इंटू एच वाला, ये देखिए दूसरा L इंटू एच और पहला वाला B इंटू एच वाला। तो यानी कि क्षेत्रफल का सूत्र क्या हो गया, Two L into H plus B into H, ठीक है, जिसमें से एच को कॉमन ले लेंगे, two L plus B into H, जहां पे एच का मतलब तो हाइट है, ठीक है, और एल और बी लंबाई और चौड़ाई है। चूंकि लंबाई और चौड़ाई को हम ऑलरेडी मान चुके हैं, लंबाई को माना था एक्स और चौड़ाई को माना था वाई, तो दोनों को यहाँ पे लिख लेते हैं। इसको हम इसी तरह से रहने देते हैं, एच को ऊंचाई को। तो ये तो हमारे क्षेत्रफल का सूत्र बन गया। अब ये चारों दीवारों का क्षेत्रफल हो गया। तो अब इसमें 10 मीटर प्रति स्क्वायर की दर से जब पेंट कराया गया तो खर्च कितना आया, डेढ़ सैकड़ा हजार, हाँ पंद्रह हजार रुपए का खर्च आया है। तो बस इसी को 10 से गुणा कर देते हैं, तो 10 गुणे दो एक्स प्लस वाई गुणे एच, तो ये हमारा टोटल खर्च निकल आया, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि पहले सवालों में हमने निकाला था। तो ये हो गया हमारा पंद्रह हजार रुपए। तो ये हमारा टोटल खर्च हो गया। अब इसी को हम लोग हल कर लेंगे, 10 गुणे टू एक्स प्लस वाई का मान उठा के यहाँ पे रख देंगे, जो हो जाएगा 125। ये मान यहाँ से उठा के यहाँ पे रखा गया है। फिर गुणे एच, एच को ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि एच तो हमें निकालना है, क्वेश्चन में कहा गया है इसे हॉल की ऊंचाई निकालिए, तो डेढ़ हजार पंद्रह हजार रुपए ये लिखिए। अब इसी को हल कर लेते हैं। तो जब हम 125 से इसको भाग करेंगे, 125 इक्कम 125 बचेगा 25, जो 125 दूना ढाई सौ, और ये 120, और ये 0 से 0 कट गया, और दो छंग बारह, तो एच का मान आ जाएगा 6 मीटर। यही हमारे एच का मान है। लीजिए एच ऊंचाई हमारी निकल आई। बस इसी तरह से ये आसान सा सवाल लग गया। अब यहाँ पे कुछ बच्चे कहेंगे कि आपने तो कह दिया आसानी से सवाल लग गया, लेकिन हमें तो यहाँ पे दिक्कत होती है इसको समझने में, कैसे समीकरण बनाएं और फिर कैसे मान रखें। तो अब आप इसको लगाने के लिए एक साधारण तरीका ये समझ लीजिए कि अगर आपको ऊंचाई निकालनी है तो आपको कोई ना कोई समीकरण बनाना पड़ेगा, बिना समीकरण बनाने किसी का मान नहीं निकलता है। तो जब हमने समीकरण बनाने के लिए ये लागत वाला लगाया कि क्षेत्रफल निकाल लिया, फिर उसको रुपए से गुणा कर ली, तो हमारा कुल रुपया निकल आया। उसके बराबर में ये वाला समीकरण हमने खड़ा कर लिया। लेकिन इस समीकरण में दिक्कत आई एक्स प्लस वाई वाली। ये दिक्कत तब दूर होगी जब आप परिमाप वाले से एक्स प्लस वाई का मान निकाल लेंगे। एक्स प्लस वाई का मान परिमाप वाले से निकाल लीजिए और इस वाले समीकरण में लाकर रख दीजिए, बस उसके बाद में हल कर लीजिए, आंसर निकल आएगा। तो ये हो गया हमारा ये सवाल भी पूरा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल हमारा ये कह रहा है, पहले इसको पार्टीशन कर लेते हैं यहाँ पे।
ठीक है, तो अगला सवाल कह रहा है कि किसी डिब्बे में भरा हुआ पेंट नौ दशमलव तीन सात पांच मीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए पर्याप्त है। इस डिब्बे के पेंट से बाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर गुणे दस सेंटीमीटर और गुणे सात पॉइंट पांच सेंटीमीटर वाली विमाओं की कितनी ईंट पेंट की जा सकती हैं। यानी कि एक डिब्बे में पेंट भरा हुआ है और ये बताया गया है कि उससे नौ दशमलव तीन सात पांच मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है और एक ईंट दी गई है जिसकी विमाएं यहाँ पे आपको बताता हूँ क्या दी गई हैं। मान लीजिए कि ये ईंट है हमारी, इसकी विमाएं दी गई हैं बाईस पॉइंट पांच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर और ऊंचाई दी गई है सात पॉइंट पांच सेंटीमीटर। तो इसे ऐसी कितनी ईंटें पेंट हो जाएंगी? तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये सेंटीमीटर में है और पेंट जितना हो रहा है यानी कि जो डिब्बे में पेंट है उससे नौ दशमलव तीन सात पांच मीटर स्क्वायर पेंट हो पा रहा है। फिर वही बात आ गई कि ये सेंटीमीटर है मीटर है, हम क्या करेंगे इसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे और फिर आगे की प्रक्रिया तब करेंगे जब हम सेंटीमीटर को मीटर में बदल लेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें एक ईंट का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा। जैसे कि मान लो ये ईंट है और इसी ईंट पे पेंट होना है, तो इसके पृष्ठों पे ही तो पेंट होगा और कहीं तो पेंट होगा नहीं। तो इसके पृष्ठों को पेंट करने के लिए हमें यहाँ पे इसके कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल को निकालना होगा। तो इससे तो पता चल जाएगा कि एक से इतना लगेगा, मतलब कि एक के लिए हमारा क्षेत्रफल निकल आएगा। अब हम टोटल को उससे कर देंगे भाग, क्योंकि एक में लग रहा है इतना पेंट, तो टोटल निकालने के लिए हम उस टोटल को कर देंगे भाग, तो हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। पहले एक ईंट का क्षेत्रफल निकालते हैं। एक ईंट का कुल क्षेत्रफल, फिर वही सूत्र लगा देंगे, two L into B plus B into H plus H into L, सारे मान रख लेंगे। टू एल इंटू बी यानी कि बाईस पॉइंट पाँच गुणे दस प्लस बी इंटू एच यानी कि दस गुणे सात पॉइंट पाँच प्लस एच इंटू एल यानी कि सात पॉइंट पाँच गुणे बाईस पॉइंट पाँच। ठीक है, तो जब आप इसको हल कर लेंगे, इसको गुणा भाग कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, तो इसके बाद में इसका आंसर आएगा नौ सौ सैंतीस पॉइंट पचास सेंटीमीटर स्क्वायर, ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये तो एक ईंट का कुल क्षेत्रफल हो गया। अब इससे हम कुल जो पेंट जितना, जैसे डिब्बे में पेंट भरा हुआ है उससे इतना क्षेत्रफल पेंट हो सकता है और एक ईंट का इतना क्षेत्रफल है। हाँ, यहाँ पे मीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो चलो उसको पहले बदल लेते हैं। नौ सौ सैंतीस पॉइंट।
पचास और सेंटीमीटर स्क्वायर, तो जानते हैं कि एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होते हैं, तो एक बटा सौ यहाँ पे मीटर लिख लिया और ये स्क्वायर को ऐसे ही लगा रहने दिया। तो ये हो गया नौ सौ सैंतीस पॉइंट पचास गुणे एक बटा दस का सौ का स्क्वायर होगा तो दस हजार आ जाएगा और मीटर का मीटर स्क्वायर हो जाएगा। सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक बटा सौ मीटर लिख लिया और चूंकि सेंटीमीटर का स्क्वायर था इसीलिए सेंटीमीटर का स्क्वायर के कारण इसका भी स्क्वायर कर दिया गया। तो जब दस हजार से इसको भाग करेंगे तो दशमलव चार स्थान इधर खसक जाएगा, तीन तो अंक है ही, एक जीरो और बढ़ा लेते हैं तो जीरो नौ तीन सात पाँच जीरो, ये दशमलव चार स्थान खसका तो तीन ये एक जीरो और बढ़ा लिया, दशमलव यहाँ पे आ गया तो जीरो पॉइंट नौ तीन सात पाँच जीरो मीटर स्क्वायर आ गया। अब बस कुछ नहीं करना है, ये जो टोटल जितना पेंट कर सकता है उसी को हम यहाँ पे भाग कर देंगे। क्या कर देंगे? भाग। तो जब हम इसको भाग करेंगे तब हमारी कुल ईंटों की संख्या निकल आएगी। ईंट की संख्या बराबर नौ पॉइंट तीन सात पांच बटे जीरो पॉइंट जीरो नौ तीन सात पांच जीरो। यहाँ पे दशमलव के बाद में जीरो को हटा देते हैं थोड़ा सा, क्योंकि दशमलव के बाद के जो लास्ट जीरो होता है उसका कोई मतलब नहीं होता है। तो जब हम इसको भाग करेंगे तो अल्टीमेटली भाग करने के बाद में आंसर आ जाएगा सौ ईंट। तो यहाँ पे दशमलव के बाद पांच अंक हैं तो यहाँ पे तीन अंक हैं, दो जीरो बढ़ाकर अंक को बराबर कर लेते हैं और दशमलव को यहाँ से हटा लेते हैं। तो ये जब इससे भाग किया जाएगा तो ये असल में आ गया होगा नौ तीन सात पाँच डबल जीरो और नीचे नौ तीन सात पाँच, और जब हम इसको करेंगे भाग तो ये सौ बार जाके आंसर हमारा सौ ला देगा, जो कि ऊपर लिख दिया गया है। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अगर आपको समझ में अगर नहीं आई होगी बात तो बस ये वाली बात नहीं आई होगी कि ये ईंटों की संख्या कैसे आ गई। अब चूंकि जितना पेंट था उससे इतना क्षेत्रफल पेंट किया जा सकता था और एक ईंट का क्षेत्रफल ये है, तो ये इसको आप ऐसे समझिए कि जैसे एक पेन का पत्ता है उसकी कीमत दो सौ रुपए है और उस पेन के पत्ते में एक पेन की कीमत दस रुपए है, तो ये बताओ कि उस पेन के पत्ते में कितने पेन होंगे। पेन के पत्ते की कीमत दो सौ रुपए है और एक पेन की कीमत दस रुपए है, तो बताओ पेन के पत्ते में कितने पेन होंगे। तो आप कुछ नहीं करेंगे, बस आप एक पेन की कीमत से टोटल कीमत को भाग कर देंगे, पता चल जाएगा टोटल संख्या कितनी है पेन की उसमें। बस वही काम यहाँ पे भी करना है कि नौ दशमलव तीन सात पांच मीटर स्क्वायर पेंट किया जा सकता है, इतने क्षेत्रफल को, इतने क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है। एक का क्षेत्रफल ये निकल आया है, एक से टोटल वाले को कर दो भाग तो सीधे वहां पे संख्या निकल आ जाएगी। तो अब हमारे ख्याल से आप इस बात को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो बढ़ते हैं अगले सवाल पे।
अगला सवाल है, एक पौधा, एक छोटा पौधा घर संपूर्ण रूप से शीशे की पट्टियों से आधार भी सम्मिलित है, घर के अंदर ही बनाया गया है। शीशे की पट्टियों को टेप द्वारा चिपकाकर रोका गया है। यह पौधा घर 30 सेंटीमीटर लंबा, 25 सेंटीमीटर चौड़ा और 25 सेंटीमीटर ऊंचा है। यानी कि एक पौधा घर बनाना है, बिल्कुल घनाभ के आकार का होगा वो, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दी गई है और शीशे की पट्टियों से भी बनाया जाएगा वो, और इसका आधार भी सम्मिलित है, यानी कि इसमें सब कुछ सम्मिलित है। पूरा संपूर्ण क्षेत्रफल ही हमको निकालना है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये देखें, इस तरह से एक शीशा घर बनाना है और ये शीशा घर की लेंथ दी गई है, लंबाई दी गई है 30 सेंटीमीटर, चौड़ाई दी गई है 25 सेंटीमीटर और ऊंचाई दी गई है 25 सेंटीमीटर। इस तरह से ये तीनों चीजें दी गई हैं और पूरे पे ही बनाना है। तो चारों तरफ जो शीशा लगेगा तो एक इधर शीशा, इसके पीछे इधर इधर और ऊपर और नीचे हर जगह शीशा लगेगा। तो अगर इस शीशे का संपूर्ण क्षेत्रफल निकाल लिया जाए तो वही क्षेत्रफल होगा जो कि शीशे की पट्टियों का टोटल क्षेत्रफल होगा, प्रयुक्त शीशे की पट्टियों का टोटल क्षेत्रफल होगा। तो लिख लेते हैं पहले एक बार लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। तो लेंथ हो गई 30 सेंटीमीटर, ब्रेथ हो गई 25 सेंटीमीटर और हाइट हो गई 25 सेंटीमीटर। तो प्रयुक्त, प्रयुक्त कांच का क्षेत्रफल, वही वाला सूत्र लगा देंगे, two L into B plus B into H plus H into L, यानी कि दो इंटू बी यानी कि तीस गुणे पच्चीस, तीस गुणे पच्चीस प्लस पच्चीस गुणे पच्चीस प्लस पच्चीस गुणे तीस, तो ये आ गया। अब जब आप इसको हल करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा बयालीस सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये हो जाएगा पच्चीस सौ इसकी गुणा होगी, तो उसके बाद आज आप हल करेंगे तो आंसर आ जाएगा बयालीस सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये इसके आगे कह रहे हैं कि सभी बारह किनारों के लिए कितने टेप की आवश्यकता होगी। अच्छा, हम मैंने जब आपको वीडियो की शुरुआत करी थी तभी बता दिया था कि इसमें बारह किनारे होते हैं और बारह किनारों में चार लंबाइयां होती हैं, चार ऊंचाइयां होती हैं और चार चौड़ाइयां होती हैं। तो अगर इसके चारों किना-, इसके सभी किनारों पर टेप लगाया जाएगा तो इसकी सभी लंबाइयों पे, चौड़ाइयों पे और ऊंचाइयों पे टेप लगेगा, जैसे कि इस चित्र में आप देख सकते हैं।
इस पे इस पे तीन चार, तो चारों लंबाइयों की गुणा कर लेंगे, चारों सॉरी चारों ऊंचाइयों की गुणा कर लेंगे तो एक टे, ये टेप निकल आएगा उधर से ही चारों लंबाइयों को और फिर चारों चौड़ाइयों को, तो चार से गुणा करके यहाँ पे टेप निकाल लिया जाएगा, चारों को जोड़ लेंगे, वही टोटल लंबाई होगी टेप की जो लगेगी। टेप इन किनारों पे लगेगा, इन किनारों की टोटल लंबाइयां निकाल लेंगे और वही हमारा प्रयुक्त टेप का लंबाई हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। बारह किनारों के लिए टेप यानी कि चार गुणे लंबाई प्लस चार गुणे चौड़ाई प्लस चार गुणे ऊंचाई। तो चार से एक ऊंचाई की चार से गुणा करेंगे, चारों ऊंचाइयां निकल आएंगी। फिर एक चौड़ाई की चार से गुणा करेंगे तो चारों चौड़ाइयां निकल आएंगी। एक लंबाई की चार से गुणा करेंगे तो चारों लंबाइयां निकल आएंगी और सबको जोड़ लेंगे तो टोटल लंबाई और टेप की लंबाई निकल आएगी। चलिए करते हैं। चार गुणे लंबाई यानी कि तीस प्लस चार गुणे चौड़ाई यानी कि पच्चीस प्लस चार गुणे ऊंचाई यानी कि पच्चीस। तो ये हो जाएगा तीन चौको बारह, एक सौ बीस, ये हो जाएगा सौ और ये हो जाएगा सौ। आंसर आ जाएगा तीन सौ बीस सेंटीमीटर, क्योंकि ये लंबाई है इसीलिए सेंटीमीटर में होगी, वो क्षेत्रफल था इसीलिए वो सेंटीमीटर स्क्वायर में था। ये बातें हमने आपको शुरुआत में ही बता दी थी। तो आसान सा था, कांच का क्षेत्रफल निकालना था, कांच उसके चारों ओर लगेगी, इसीलिए संपूर्ण क्षेत्रफल निकाल का संपूर्ण क्षेत्रफल का सूत्र लगा दिया और उससे आंसर निकाल लिया। फिर बारह किनारों के लिए टेप निकालना था तो सभी किनारों की लंबाइयां निकाल ली। इस तरह से हमारा आंसर टेप का लंबाई भी आ गया। तो ये था हमारा पहला पार्ट और ये था हमारा सेकंड पार्ट। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पे। पहले मैं यहाँ पर डिवाइड कर लेता हूं उसको। ठीक है, अब अगला सवाल बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल है और बड़ा ही अच्छा और थोड़ा सा कठिन भी है। ठीक है, देखते हैं सवाल को। शांति स्वीट स्टॉल अपनी मिठाइयों को पैक करने के लिए गत्ते के डिब्बे बनाने का ऑर्डर दे रहा था। दो मापों के डिब्बे की आवश्यकता थी। बड़े माप के डिब्बों की माप 25 गुणे बीस गुणे पाँच सेंटीमीटर और छोटे डिब्बों की माप पंद्रह गुणे बारह गुणे पाँच सेंटीमीटर। तो लंबाइयां, चौड़ाइयां, ऊंचाइयां दी गई हैं। दो प्रकार के डिब्बे बनाने हैं, एक बड़ा है और एक छोटा है। बड़े डिब्बे के लिए लेंथ है 25 सेंटीमीटर, ब्रेथ है 20 सेंटीमीटर और हाइट है 5 सेंटीमीटर।
इसी प्रकार के दूसरे वाले डिब्बों के लिए, छोटे वालों के लिए लेंथ है 15 सेंटीमीटर, ब्रेथ है 12 सेंटीमीटर और हाइट है 5 सेंटीमीटर। अब इसमें सभी प्रकार की अतिव्यापकता के लिए कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के 5% के बराबर अतिरिक्त गत्ता लगेगा। यानी कि जब डिब्बे बंद होंगे तो उसमें कुछ अतिरिक्त गत्ता भी लगेगा। जैसे कि ये रेडमी नोट 8 का मेरे पास डिब्बा है, मान लीजिए मिठाई का डिब्बा है, तो उस तरीके से ये तो मिठाई का डिब्बा हो गया। अब ये कितने क्षेत्रफल से मिलकर बना होगा? एक तो ये होगा और ऊपर से ये जो बंद होगा, ये देखिए ये जो बंद होगा, ये वाला, ये वाला पार्ट, ये भी इसमें सम्मिलित होगा। अतिव्यापकता तो केवल ये होगी, ये, ये, ये और ये, जो डिब्बे को अलग से ढकेगी, जो डिब्बे को बंद करने के बाद में अलग से उसको ढकेगी। तो ऑलरेडी 1 2 3 4 और 5 और ऊपर वाला 6, तो टोटल 6 तो ये हो ही गए। साथ में कुछ अतिव्यापकता भी होगी। तो अतिव्यापकता कितनी होगी, क्वेश्चन में आप देख सकते हैं, उसमें लिखा हुआ है कि सभी प्रकार की अतिव्यापकता के लिए कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के 5% के बराबर अतिरिक्त गत्ता लगेगा। यानी कि कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तो छहों का क्षेत्रफल निकाल लिया जाए और उस क्षेत्रफल का 5% भाग निकाला जाए तो वो अतिव्यापकता हो जाएगी। लेकिन ये क्या होगा, लेकिन ये केवल एक ही डिब्बे की अतिव्यापकता निकलेगी, दूसरी डिब्बे के लिए यही काम हमें अलग से करना पड़ेगा। और जब हम उन अतिव्यापकता को उसमें क्षेत्रफल में जोड़ देंगे तब हमारा कुल क्षेत्रफल निकलेगा। तो इस बात को आप इस तरह से समझिए कि पहले क्षेत्रफल को निकालना शुरू करते हैं। बड़े डिब्बे में पहले हम बात करते हैं। चलिए बड़े डिब्बे में पहले बात करते हैं। बड़े डिब्बे के लिए क्षेत्रफल हो जाएगा दो L into B plus B into H plus H into L. तो टू पच्चीस गुणे बीस प्लस बीस गुणे पाँच प्लस पाँच गुणे पच्चीस, ठीक। तो इस तरह से इसको आप हल कर लेते हैं। तो जब हम इसको हल करेंगे तो इसका आंसर आएगा 1450 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब अतिव्यापकता लगाते हैं। अतिव्यापकता मतलब ये तो हमारा डिब्बा हो गया और इस डिब्बे को ऊपर से भी ढक लिया गया इस तरह से। जब ऊपर से भी ढक लिया गया तो ये जो चारों ओर को एक्स्ट्रा पार्ट यहाँ पे बंद हुआ है, इस एक्स्ट्रा पार्ट को निकालते हैं। इस एक्स्ट्रा पार्ट के बारे में कहा गया है कि ये पूरे क्षेत्रफल का 5% है। तो अति व्यापकता कितनी होगी? पूरे क्षेत्रफल का पांच परसेंट यानी कि चौदह सौ पचास गुणे पांच बटे सौ, पांच परसेंट निकाल लेते हैं। इसको हल कर लेंगे यहाँ पे और पांच कम पांच, पांच दूनी दस, एक सौ पैंतालीस बटे दो। इसको अभी ऐसे ही रखेंगे क्योंकि आगे शेष हमें हल करना है, तो इसको यहाँ पे अधिक हल करने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए अब क्षेत्रफल बना कैसे होगा कि पूरा डिब्बा तो बन गया, साथ में अतिव्यापकता भी जोड़ देंगे, इतनी ही दफ्ती इसमें लगेगी। तो कुल दफ्ती कितनी लगेगी? कुल दफ्ती के लिए हमें चौदह सौ पचास ये संपूर्ण क्षेत्रफल और प्लस जितनी अतिव्यापकता है वो भी, इसे हमें जोड़ देना होगा। जब हम इसको जोड़ेंगे तब हमारा अगला आंसर आ पाएगा। तो जब जोड़ेंगे तो इसका आंसर आएगा तीस सौ पैंतालीस बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा टोटल दफ्ती निकल आई। कितनी? टोटल दफ्ती। लेकिन ये अभी केवल बड़े डिब्बे के लिए निकली है, छोटे डिब्बे के लिए अभी यहाँ पे कोई बात नहीं हुई है। छोटे डिब्बे के लिए यही काम हमें फिर से करना पड़ेगा। अच्छा, इन्होंने एक बात और ये कही है कि चार रुपए प्रति एक हजार सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से बनाएं तो प्रत्येक प्रकार के ढाई सौ डिब्बे बनाने की लागत क्या होगी। तो ये एक डिब्बे, एक डिब्बे की दफ्ती है ये। उस एक डिब्बे की दफ्ती में चार रुपए प्रति एक हजार सेंटीमीटर के स्क्वायर के हिसाब से बनाना है, तो यानी कि चार रुपए लगते हैं एक हजार सेंटीमीटर स्क्वायर बनाने के। अब इसी चीज को उल्टा लिख लेते हैं, एक हजार सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए लगते हैं चार रुपए, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए लग जाएंगे चार बटे एक, एक हजार रुपए। उसी तरीके से तीस सौ पैंतालीस बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए कितने रुपए लगेंगे, तो इसके लिए लग जाएंगे चार बटे एक हजार गुणे तीस सौ पैंतालीस बटे दो। इस तरह से ये आ जाएगा। अच्छा, ये तो एक डिब्बे के हिसाब से हो गया, एक डिब्बे में इतने रुपए लग जाएंगे। एक डिब्बे का क्षेत्रफल ये था और इसकी जब रुपए से गुणा कर दी तो हमारे एक डिब्बे के रुपए आ गए। तो एक डिब्बे में तो इतना रुपया लगेगा, लेकिन ऐसे तो हमें ढाई सौ डिब्बे बनाने हैं। कितने डिब्बे बनाने हैं? ढाई सौ। तो ढाई सौ डिब्बे में कितना पैसा लगेगा? ढाई सौ डिब्बे में। अब एक डिब्बे का पैसा पता है हमको, यहाँ पे एक डिब्बे का पैसा ये पता है, तो इसकी हम ढाई सौ से गुणा कर देंगे तो हमारे ढाई सौ डिब्बों का पैसा आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं। तो चार बटे एक हजार तीस सौ पैंतालीस बटे दो गुणे ढाई सौ, ठीक, और जब इसको हल कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 1522.5 रुपए। ठीक, यह बड़े डिब्बे के लिए 250 डिब्बों की लागत आ गई। सेम यही काम अब हमें करना होगा छोटे वाले डिब्बों के साथ में। छोटे वाले डिब्बों का भी टोटल क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर उसकी अतिव्यापकता निकालेंगे, फिर जब डिब्बे के क्षेत्रफल में अतिव्यापकता जोड़ दी जाएगी तो हमारा कुल दफ्ती का क्षेत्रफल आ जाएगा जितनी उसमें लगनी है। फिर जैसी दर दी गई है उसके हिसाब से हम गुणा करके उसके एक डिब्बे के रुपए निकाल लेंगे। जब एक डिब्बे के रुपए आ जाएंगे तब हम उसकी 250 में गुणा करके 250 डिब्बों के रुपए निकाल लेंगे। सेम यही काम जो बड़े के साथ किया है वही छोटे के साथ भी करेंगे। तो चलिए यही काम छोटे वाले डिब्बे के साथ भी कर लेते हैं। उसकी लंबाइयां, चौड़ाइयां, ऊंचाइयां हमने पहले ही लिख ली थी, उसी हिसाब से इसको भी कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा छोटे वाले डिब्बे के लिए क्षेत्रफल, किसके लिए? छोटे डिब्बे के लिए, छोटे डिब्बे के लिए क्षेत्रफल। तो two L B plus B H plus H L, तो ये हो जाएगा टू एल बी यानी कि पंद्रह गुणे बारह प्लस बारह गुणे पांच प्लस पांच गुणे पंद्रह। फिर इसको हल कर लेंगे। जैसे ही हम इसको हल करेंगे हमारा आंसर आएगा 630। कितना आ जाएगा? 630 सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर उसके बाद में अतिव्यापकता निकालेंगे। अतिव्यापकता कितनी थी? अतिव्यापकता थी टोटल का 5%, 630 का 5%, तो ये हो जाएगा 630 गुणे पांच बटे सौ, एक ये जीरो कट जाएगा तो पांच दूनी दस यानी कि sixty three by two centimetre square. फिर इसको उसमें जोड़ लेंगे।
तो टोटल दफ्ती क्षेत्रफल निकल आएगा। टोटल दफ्ती जितनी लग रही है उसका क्षेत्रफल, तो 630 प्लस तिरसठ बटे दो। जब हम इसको हल कर लेंगे तो हमारा आंसर आएगा 1323 बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर। सेम पिछली वाले की तरह इसकी दर भी निकाल लेंगे। वही बात, जैसे 1000 सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए लगते हैं चार रुपए, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए लगेंगे चार बटे एक हजार रुपए। तो ये हो जाएगा पंद्रह सौ वाले के हिसाब से निकालें, तेरह सौ तेईस के हिसाब से, तेरह सौ तेईस बटे दो, तेरह सौ तेईस बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए लगेंगे चार बटे एक हजार गुणे तेरह सौ तेईस बटे दो। ये हमारा एक के लिए निकल आया, एक छोटे डिब्बे के लिए रुपए, ये हमारे निकल आए। एक छोटे डिब्बे का क्षेत्रफल इतना था और जब उससे रुपए से गुणा कर दी तो उसके लिए रुपए भी निकल आए। तो जब एक के लिए रुपए निकल आए हैं, सेम यही काम करेंगे ढाई सौ छोटे डिब्बों के लिए। ढाई सौ के लिए मतलब ढाई सौ से गुणा कर दी जाएगी, ढाई सौ डिब्बों के लिए तो ढाई सौ से गुणा कर दी जाएगी। तो टू फिफ्टी गुणे चार बटे एक हजार गुणे तेरह सौ तेईस बटे दो, ये तेरह सौ तेईस बटे दो। तो अब इसको आंसर आ जाएगा छह सौ इकसठ पॉइंट पांच रुपए। जैसा बड़े के साथ वैसे ही छोटे के साथ भी। तो अब टोटल लागत कितनी लगेगी दोनों को मिला करके, टोटल लागत हो जाएगी जो पहला वाला था उसका रुपया टोटल और इसका रुपया दोनों को जोड़ दिया जाएगा, पंद्रह सौ बाईस पॉइंट पांच प्लस छह सौ इकसठ पॉइंट पांच, यानी कि ये आ जाएगा इक्कीस सौ चौरासी रुपए। यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो सवाल आसान था, इसमें कुछ नहीं करना था। अतिव्यापकता पूरे का क्षेत्रफल का पांच परसेंट थी तो पूरा क्षेत्रफल निकाल लिया सूत्र लगा के। इस अतिव्यापकता के लिए, इस ये जो अतिव्यापकता चारों ओर होती है, इस अतिव्यापकता के लिए पूरे क्षेत्रफल का पांच परसेंट निकाल लिया गया और जो पांच परसेंट आया उसको उसमें जोड़ लिया गया, तो वो टोटल दफ्ती निकल आई जितना हमें लग रही होगी। फिर जो दर दी गई थी उसके हिसाब से एक के छोटे डिब्बे के लिए रुपए निकाल लिए और फिर उसको ढाई सौ से गुणा करके ढाई सौ डिब्बों के लिए रुपए निकाल लिए। इस तरह से छोटे डिब्बे के लिए पूरी लागत निकल आई। सेम यही काम हम पहले बड़े के लिए कर चुके थे और दोनों लागतों को जोड़ दिया गया तो हमारा आंसर आ गया इक्कीस सौ चौरासी रुपए। इस तरह से ये सवाल लग गया।
मैं आपको ये दो क्वेश्चन आपको अपने घर के लिए दे रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको हल करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर पेस्ट करेंगे। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर दें। तो दो सवाल आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। एक घनाकार डिब्बे का किनारा 10 सेंटीमीटर लंबाई का है, एक ये वाला सवाल। और दूसरा सवाल है, परवीन अपनी गाड़ी खड़ी करने के लिए एक संदूक के प्रकार के ढांचे जैसा अस्थायी स्थान तिरपाल की सहायता से बनाना चाहता है। जब तिरपाल की सहायता से स्थान इसमें बनाएगा तो जमीन वाला केवल एरिया छोड़ दीजिएगा और शेष सभी का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा, उतना ही तिरपाल लगेगा। और जो डिब्बा वाला है उसमें पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब चारों ओर के क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा दोनों का, और फिर उसको दोनों में से घटा के आंसर निकल आएगा। और दूसरा वाला तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का है, तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तो और भी आसान होता है, जो सूत्र है हमने आपको बताए हैं उनको निकाल लीजिए और देख घटा के देख लीजिए कितना कम है। इस तरह से दोनों सवाल लग जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको ये लेसन समझ में आया होगा। इसमें मैंने एक जितने भी अच्छे अच्छे सवाल थे सारे करा दिए, कुछ दो बहुत आसान से सवाल थे जो आप आराम से कर लेंगे, उनको आप पे छोड़ दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर ये सही लगा है, अच्छा लगा है, समझ में आया है तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।